है तो वल्कम बैक टो आज बाच जीता है और बैटिंग करने का फैसला किया है और काफि چेंज़ंगे मतलब टीम में दोनों काफि टीम में काफि चेंज़ंगे मतलब डेविड मिलर नहीं खेलने हैं उनकी जगे यह किलने हैं Henry लासैन जोकि विक्ट कीपर बैटसman है और मतलब काफी explosive batting करते हैं और एक और change किया है मतलब पाकिस्तानी भी change किया है कि उन्होंने जो उनके विक्ट कीपर है हारीस उनको टीम में ले आए हैं और वो जो फकर जमान थे वो जो इंजल लग रेए थे पिसमें मैंच में वो मतलब बाहर हो गए वो नहीं खेल ले आया है तो यह चेंज है और एक और चेंज किया है कि केशव महाराज जो मतलब लेफ्ट आम स्प्िनरबॉलर उनकी जगह पे तबरेज संसी जो कि चाइना मैं बॉलर है उनको टीम में जगह मिली है और यह काफी मतलब समझ में नहीं आ रहा कि यह अलग चेंज क्यूं किया है क्योंकि स्पिनिंग ट्रैक होने वाला है थोड़ा सिड्नी देखते हैं स्पिनर्स को मदद मिलती है कि नहीं और पाकिस्तान ने टॉस जीता है और टॉस जीत कर मतलब पहले बैटिंग करने का फैसला किया है तो देखते कितने मतलब टार्गेट कितने का टार्गेट रख पाती है टीम और कैसे क्या रहता है मेरे इसाब से पाकिस्तान ने अगर टॉस जीता है तो शायद पहुंच जाएगी इंडिया जीत के पहुंच जाएगी मतलब पाकिस्तान अगर जीत जाती है तो देखते हैं क्या सेनेरियो रहता है उस पर बात करेंगे और यह जो महमद हारिस आए मिडिल ओर मतलब पाकिस्तान के वैसे ही इतना अच्छा नहीं था मगर यह हारिस आए त तो चेंज करना क्या सही रहता है मतलब बीच में टूनामेंट के तो देखते हैं क्या होता है फिर आप से बात करेंगे बात में